अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है आप सबका। Welcome to my channel with another new vlog. तो जी आज का vlog मैं बहुत ही अच्छी टिप के साथ स्टार्ट करूंगी। तो यहाँ मामा क्या कर रही हैं कि banana's आए थे तो उनको अलग-अलग कर रही हैं, क्योंकि इस तरह ना बिल्कुल fresh रहते हैं। एट टू टेन डेज़ ना बिल्कुल fresh रहती हैं। अगर तो हम ये पूरा का पूरा बंच इसी तरह से फ्रिज में रख दें ना तो बेचारे जल्दी गल सड़ जाते हैं। तो इसीलिए मामा एक एक करके रखती हैं, तो टेन डेज़ तो आराम से fresh ये निकाल लेती हैं और खाने में भी बहुत मज़ा आता है। तो हम लोग फ्रिज में रखते हैं क्योंकि मुझे ठंडे पसंद है, और अगर आप लोग नहीं रखते, किचन की शेल्फ़ में रखते हैं, आप लोगों को गर्म पसंद है, तो इसी तरह आप एक एक करके रखा करें। ये बहुत यूज़फुल टिप है, अगर आप में से किसी को नहीं पता तो आप लाजमी इस तरह करके देखिएगा। और उसके बाद साथ ही मामा ना गर्मे की भी कटिंग कर रही थी क्यूब्स में, क्योंकि जब मैंगो का सीज़न था तब मामा मैंगो की करती थी और अब गर्मा आ गया है तो इसकी क्यूब्स में कटिंग हो रही है। और मामा इसलिए कटिंग करके रखती हैं कि हम लोग जब भी इधर उधर जाएँ, फ्रिज खोलें, कुछ भी सामने नज़र आए तो खा लें। तो इस वजह से ना ये मामा की शुरू से ही आदत है कि कोई भी फल आता है तो फ्रिज में इस तरह कटिंग करके रख देती हैं, जो कटिंग करने वाले होते हैं, और बाकी इसी तरह से रख लेती हैं। गर्मा जो था ना मैंने टेस्ट किया, इतने मज़े का था, और वैसे भी मीठा मीठा होना तो मज़ा तो तब भी आता है। अच्छा जी, तो ये फ्रूट्स वाली वीडियो दोपहर की थी। मैंने सोचा आप लोग किचन देख देख के बोर हो जाते हैं तो आज मैं फ्रूट्स से स्टार्ट करती हूँ। और उसके बाद दोपहर में जो लंच बन रहा था उसकी मैंने वीडियो नहीं बनाई, और अब रात को मैं डिनर के लिए lasagna बना रही हूँ, क्योंकि जो lasagna है ना मुझे बहुत पसंद है और मेरे भाइयों को भी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो वो एक दो दिन से कह रहे थे कि हमें बना के दो, और फिर मैंने सोचा कि काफ़ी दिन हो गई है मैंने भी अपने खानों की तारीफ़ नहीं सुनी, तो क्यों ना lasagna बनाया जाए। तो जनाब यहाँ मैं किचन में आ गई lasagna बनाने के लिए। और वैसे ना lasagna की मैंने रेसिपी पहले ही शेयर की हुई है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इसके अलावा मैंने ब्रेड से lasagna बनाया था, वो भी बहुत टेस्टी बना था। उसमें lasagna शीट्स की ज़रूरत नहीं होती, प्रोसीजर सारा ही सेम है, लेकिन वो भी बहुत टेस्टी था। उसका जो लिंक है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लाजमी ऐड कर दूँगी। तो यहाँ सबसे पहले तो lasagna शीट्स को बॉयल करना है, सिर्फ टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए शीट्स को बॉयल करते हैं। अच्छा जी, तो पानी में ना हम लोगों ने सॉल्ट और विनेगर ऐड कर दी है ताकि जो शीट्स हैं एक दूसरे के साथ जुड़े ना। और जो lasagna शीट्स हैं ना बड़ी देगची में बॉयल करें तो ज़्यादा बेहतर रहते हैं, लेकिन पता नहीं क्यों आज मैंने ये छोटी निकाल ली थी और फिर मैंने इसी में रख दी, क्योंकि मुझे पता था ये सॉफ्ट होके नीचे बैठ जाएंगी। लेकिन अगर आप लोग बड़ी देगची लें ना तो वो ज़्यादा बेहतर है। जी, तो जैसे इसके बाद मैं साथ ही फिलिंग रेडी कर रही थी और फिर मैंने पूरी रेसिपी नहीं शेयर की है यहाँ। तो जब तक यहाँ शीट्स बॉयल हो रही हैं तो तब तक ना मेरे माइंड में जो बात चल रही थी मैं आपसे वो करती हूँ।
जी तो हमें ना इंसान को ना किसी को भी इख्तियार नहीं होता है किसी भी दूसरे पर्सन को Judge करने का। जो जजमेंट पावर है ना अल्लाह ताला ने वो हमें नहीं दी है। और वैसे भी समटाइम्स हमारे आगे कुछ ठीक हो रहा होता है या कोई इंसान पता नहीं किस मजबूरी में होता है जो भी कर रहा होता है और हम ना उसको गलत नज़रिए से देख रहे होते हैं, इवन हम उसको गलत Judge कर रहे होते हैं। सामने वाली चीज़ भी कभी कभी ना हम लोग गलत Judge कर रहे होते हैं, तो इसलिए हमें कभी भी किसी को Judge नहीं करना चाहिए और किसी को भी क्रिटिसाइज़ नहीं करना चाहिए। और अगर कोई अपनी तरफ से मेहनत कर रहा है, अच्छा काम कर रहा है, तो आप उसको अप्रिशिएट करें और अगर कोई इसमें मिस्टेक है तो आप उसको वो भी बताएं कि आप ये गलत कर रहे हो और इसमें ये मिस्टेक है, ताकि वो नेक्स्ट टाइम से इम्प्रूव करे। और Judge तो बिल्कुल भी नहीं किसी को करना चाहिए। तो वैसे भी किसी को अगर हम गलत Judge करते हैं, अपनी तरफ से ही बातें बना लेते हैं, तो ये बहुत गलत बात होती है। और यहाँ मेरा ना lasagna रेडी हो गया था और सबको बहुत पसंद आया और मेरे भाइयों ने इतनी तारीफ़ की और उसके बाद मुझे भी बड़ा मज़ा आया। और वैसे तो बहुत बहुत टेस्टी बना था और आप लोगों के मुंह में भी पानी आ रहा होगा ना देख के, बना ही इतने मज़े का था, क्या करूँ। अच्छा तो lasagna खाने के बाद ना मेरी मामा ना जो ग्रोसरी थी ना ख़त्म हो गई थी जो थोड़ी सी, तो वो लिख रही थी, तो मैंने जल्दी जल्दी से कैमरा पकड़ लिया। मैंने कहा कि अब मामा लिख ही रही हैं तो इनकी भी वीडियो बना ली जाए। तो फ़ौरन मैंने कैमरा पकड़ा और मामा की वीडियो बनाना शुरू कर दी। तो जी चैनल है इंडिया की हैं वो, H dot S lifestyle उनके चैनल का नेम है और मैंने उनका चैनल विज़िट किया है। बहुत अच्छा चैनल है, उनकी बहुत अच्छी वीडियोज़ होती हैं, मुझे पर्सनली बहुत पसंद आई हैं उनकी वीडियोज़ और मैं बहुत इंजॉय करती हूँ उनके व्लॉग्स देख के। तो आप लोग भी उनके चैनल पे जाइएगा, उनको सपोर्ट कीजिएगा, तो इंशाल्लाह वो भी आपको सपोर्ट बैक करेंगी, क्योंकि उनकी वीडियोस बहुत अच्छी हैं, देखने में बहुत मज़ा आता है। मुझे इतना मज़ा आया है तो आप लोगों को भी लाज़मी मज़ा आएगा। और इसके अलावा जो कल vloging विद हीना का मैंने बताया था, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोगों ने उन्हें सपोर्ट किया होगा और उन्होंने भी आपको सपोर्ट बैक किया होगा। और अब हम मिलेंगे अपनी न्यू वीडियो में। टिल then अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, दुआओं में याद रखिएगा, बाय बाय।